तो गाइज़ आज वाले इस वाले वीडियो में गाइज़ हम जो है गाइज़ हमारे 35 Cc mini petrol engine को गाइज़ एक फिट करने वाले गाइज़ एक यहाँ पे लकड़ी की पट्टी के ऊपर है जो भी आप उसको बोलो, क्योंकि यहाँ पे गाइज़ जो है अभी तक मैंने कितने सारे वीडियो इस वाले इंजन पर बनाए इस पर कभी भी आपको इस वाले इंजन को स्टार्ट करके नहीं दिखाया। और इसका रीज़न एक ही था कि मेरे पास अच्छा गाइज़ उसके लिए बेस नहीं था कि आपको स्टार्ट करके दिखाओ। हालांकि देखा जाए तो गाइज़ जहाँ पे स्प्रे पंप लगा था वहाँ पर मैं आपको करके भी दिखा सकता था, पर वहाँ पर कोई मतलब सीन नहीं बनता सही से। इस वजह से यहाँ पे गाइज़ आज वाले वीडियो में हम जो है इसको एक यहाँ पे जो है लकड़ी की स्ट्रिप पे यहाँ पे फिट करने वाले हैं। और इस टाइप से यहाँ पे गाइस एक जो मैंने यहाँ पे कट करके निकाल लिया गाइस उस वाले स्प्रे पंप से, जिस जहाँ पे गाइस जो हमारा इंजन अच्छे से गाइस फिट हो जाता है। अब क्या करेंगे हम इस वाले इंजन को यहाँ पे गाइस जो माउंट करेंगे, ये जिसका बोल्ट देख सकते हो यहाँ पे गाइस ये जो छेद है इसमें से हम बोल्ट यहाँ पे डाल सकते हो और वहाँ से गाइस फिट कर सकते हैं हमारे इंजन को तीन बोल्ट की मदद से। तो इस वाले गाइस जो बोल्ट जो नट ब्लॉक जो भी है इसका यूज़ करके हम यहाँ पे इसको फिट करने वाले, जिसके आप यहाँ पे देख पा रहे हो मेरे पास तीन यहाँ पे जो नट्स है। तो ये जो है सारे सारे हम यहाँ फिट करने वाले हैं। और देखा जाए तो गाइस यहाँ पे अच्छे से जो फिट हो जाएगा वो फिट होने जिसके आप देख सकते हो ये है कि हमारे पास लकड़ी की स्ट्रिप जो पट्टी जो भी आप बोलो, तो यहाँ पे इस वाले लकड़ी की बेस पर गाइस हम जो है इसको फिट करने वाले हैं। और उसके बाद उसके ऊपर गए जो है हमारा इस टाइप से कुछ इंजन आएगा, ऐसे स्ट्रेट करके हमें यहाँ पे फिट करना पड़ेगा। तो इसको सबसे पहले गाइस मुझे टेढ़ा करना पड़ेगा, जो यहाँ पे आप लोक लोक लोहे की जो पट्टी टाइप की जो देख रहे हो जो कि मैंने कट करके यहाँ पे निकाली है, उसको यहाँ पे मुझे अच्छे से कैसे टेढ़ा करना पड़ेगा। और उसके बाद यहाँ पे सारी चीज़ें होंगी। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे जो अभी लकड़ी की स्ट्रिप को टेढ़ा करके लेके आ चुका। अब मैं सारी सारी टेढ़ा वेड़ा करके तो मतलब आपको नहीं दिखा पाया वीडियो में, पर जिसके आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे इसको जो टेढ़ा कर लिया। और अभी यहाँ पे इसके ऊपर और जो है स्क्रू मतलब डालने के लिए यहाँ पे मतलब जो खीले ठोकने के लिए यहाँ पे जो है छेद भी गिरा दिए। तो वहाँ से जो हमारे जो इस वाले पट्टी में हम यहाँ पे इसको फिक्स कर पाएंगे। और देखा जाना है तो अब यहाँ पे जो है पूरे पूरे टूल्स मेरे यहाँ पे रेडी है, जिसके आप देख सकते हो यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर से मैंने इसको जाया है चार टाइप के यहाँ पे जो है यहाँ पे जो छेद गिरा दिया जहाँ से जो हम यहाँ पे कील ठोकेंगे और उसके बाद फिर ये जो है यहाँ पे फिट हो जाएगा। अभी जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो इस टाइप से क्या जो है मैं यहाँ पे कील ठोक सकता हूँ। उसके बाद डबल यहाँ पे मैंने लिया है, जिस वजह से क्या है कि ये जो है सारी साइज मतलब सारा जो है अच्छे से कील ठोक पाए। और जैसे कि आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे तीन खिल्ले ठोक दिए और नीचे से इनका जो मुँह है उनको भी टेढ़ा कर दिया। तो अभी निकलने का कोई भी चांस नहीं है कि यहाँ पे इसको। और देखा जाना कि तो एकदम ही रेडी अभी ये हो चुका है। अब यहाँ पे दो लकड़ी की स्ट्रिप यूज़ करनी पड़ी, जिस वजह से मतलब खील अच्छे से ठोकी जाए। अभी देखा जाए जो आप तीन बोल्ट यहाँ पे देख पा रहे हो, मतलब तीन नट्स देख पा रहे हो जिनको हमें यहाँ पे फिट करना है। और जैसे कि आप देख सकते हो इस टाइप से पूरा पूरा पे फिक्स हो जाएगा वहाँ पे पूरा पूरा हमारा इंजन और एकदम सही अभी हो चुका है। क्योंकि यहाँ पे जो है मतलब अभी क्या है इससे अच्छे से एक बेस बन चुका है, तो हम अच्छे से इसको स्टार्ट भी कर सकते हैं। और यहाँ पे ये काफ़ी वाइब्रेट करेगा तो उसके पकड़ने के लिए भी कुछ ना कुछ जगह चाहिए। तो अब जल्दी से यहाँ पे जो हमारे इंजन को फिट करते हो, जो बोल्ट्स है उनको अच्छे से यहाँ पे टाइट करते हैं। और उसके बाद जो सारे पार्ट्स हमें इसको अभी लगाने पड़ेंगे, जैसे कि इसका कार्बोरेटर हो गया, उसके बाद यहाँ पे चस्टी कॉइल हो गया, यहाँ पे स्पार्क प्लग हो गया और, और भी काफ़ी सारी चीज़ें। हालांकि अब के समय पे इसको जो साइलेंसर अभी मेरे पास मतलब नहीं है और ना ही पहले था, तो अभी इसी के सिवाय हमें स्टार्ट करना पड़ेगा। अभी देखेंगे इस वीडियो के अंदर हम क्या स्टार्ट कर पाएंगे या फिर आने वाले वीडियो के अंदर, क्योंकि इसको मुझे और भी यहाँ पे चार चीज़ें करनी पड़ेंगी, उसके बाद हम इसको स्टार्ट कर पाएंगे। तो जल्दी जल्दी के अभी इसको फिट करते हैं। और अभी सीधा मैं आपको कहीं जो इस वाले इंजन को फिट करने के बाद ही मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हो अच्छे से मुझे यहाँ पे फिक्स करना पड़ेगा।
और तीनों के तीनों बोल्ट्स को यहाँ पे अच्छे से फिट करने के बाद गाइस जो है सारा का सारा जो हमारा इंजन अच्छे से फिट हो जाएगा। और यहाँ पे देखा जाए तो फिर ये रेडी टू यूज़ हो जाएगा। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे मैंने दो बोल्ट्स यहाँ पे फिट कर दिया और ये रहा गाइस तीसरा। और इसी के साथ ही गाइस अब जो ये अच्छे से हमें जो है गाइस एक स्पैनर लेके गाइस अच्छे से इसको फिट करना पड़ेगा। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो मैं इंजन अच्छे से टाइट अभी फिट यहाँ पे कर दिया। और सबसे पहले गाइस हमें जो इसके ऊपर अभी कार्बोरेटर जो एस टी कॉइल ये लगाना पड़ेगा, जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, इसको हमें फिक्स करना पड़ेगा और यहाँ पे करंट भी आना चाहिए, वो भी सही से करना पड़ेगा। और ये रहा गाइस हमारा कार्बोरेटर जो कि एकदम छोटा सा कार्बोरेटर है, इसके रिलेटेड मैंने एक स्पेशल वीडियो बनाई कि इसको कैसे क्लीन करना है और अगर आपका इंजन वर्क नहीं कर रहा है तो किस टाइप से यहाँ पे आप उसको अच्छे से क्लीन करके इंजन को फिर से यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हो। उसकी सारी सारी जानकारी मैंने वीडियो में दी है, तो उसके लिंक यहाँ पे आपको मैं जो है कमेंट सेक्शन में या फिर डिस्क्रिप्शन में या फिर I card में यहाँ पे दे दूंगा, वहाँ से आप यहाँ पे उस वाले लिंक पे जाके उस वाले वीडियो देख सकते हो। उसके बाद देखा है तो ये रहा गाइस हमारा यहाँ पे स्पार्क प्लग जिसका कि हम यूज़ करने वाले हैं, और ये मतलब स्पेशली उसी का स्पार्क प्लग है जो कि यहाँ पे पहले से लगा हुआ था। तो जल्दी से अभी यहाँ पे सबसे पहले गाइस हमारा जो कार्बोरेटर है उसको फिक्स करते हैं और उसके बाद फिर यहाँ पे जो है सारी सारी चीज़ें आगे बढ़ते गए और उनको यहाँ पे फिक्स करते हैं। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो अच्छे से यहाँ पे जो मैंने कार्बोरेटर अभी यहाँ पे यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अब इसको टाइट भी हमने करना पड़ेगा क्योंकि ये हिले ना और देखा जाने का तो अभी ये जो रेडी हो चुका है इस टाइप से। अभी देखा जाए तो गाइस हमें इसके ऊपर यहाँ पे जो है एक्सेलेरेटर केबल भी लगाने पड़ेंगे, जिस वजह से गाइस हम जो एक्सेलेरेटर इस वाले इंजन को कर पाए और यहाँ पे एक्सेलेरेट दे पाए। अभी उससे बाद मतलब वो तो बाद में की बात है, उससे पहले गाइस हम जो यहाँ पे जल्दी स्पार्क लगा लेते हैं इस वाले इंजन का और इसको भी अच्छे से टाइट कर देते हैं, जिसका आप देख सकते हो ऊपर यहाँ पे स्पार्क लगेगा। तो जल्दी से गाइस मैं अभी यहाँ पे जो इसका स्पार्क प्लग भी लगा देता हूँ और उसके बाद फिर यहाँ पे आगे बढ़ेंगे और हमारे जो एक्सेलेरेटर केबल हो गया उसको यहाँ पे अटैच करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो एस टी कॉइल है उसको भी अटैच करेंगे। ये रहा हमारा स्पार्क प्लग जैसे आप देख सकते हो। और ये छोटे साइज़ का स्पार्क प्लग नहीं है, जैसे बड़े साइज़ का स्पार्क प्लग है, आपने अगर देखा होगा तो आपको पता होगा। जो हमारे बाइक्स के अंदर आता है वो थोड़ा छोटा साइज़ का होता है, पर ये बड़ा साइज़ का होता है जो कि ऑटो रिक्शा और अलग अलग टाइप के जो Two Stroke Engine होते हैं उसके उसके अंदर आता है। तो जल्दी से इस वाले स्पार्क प्लग को भी मैंने अभी लगा दिया जिसके आप देख पा रहे होंगे। और अभी लगभग लगभग गई जो है काफ़ी अच्छी तरीके से गई सारी चीज़ें अभी रेडी हो चुकी है जिसके आप देख सकते हो। और अभी इसको अच्छे से मैं टाइट कर दूंगा यहाँ पे इसका जो है टूल लेके। अभी बात की जाए गाइस तो अब इस टाइप से जो अच्छे से गाइस जो कंप्रेसर यहाँ पे ले रहा है हमारा इंजन। और देखा जाए तो गाइस अभी रेडी टू यूज़ अभी ये नहीं हुआ है क्योंकि अभी इसके अंदर गाइस जो है जो करंट वाला सिस्टम है जो एस टी कॉइल है जो अभी लगाने के बाकी है, तो उसको भी जल्दी से भी यहाँ पे जो है फिट कर देता हूँ जिसके आप देख सकते हो। इसको भी गाइस हमें जो फिट करना पड़ेगा और अच्छे से इसको ग्राउंड मिलना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे जो है स्पार्क ये जो स्पार्क प्लग क्रिएट कर पाएंगे और जो करंट है इसके अंदर से दौड़ पाएगा। उसके बाद बात किया तो ये रहा हमारे एक्सीलेटर केबल, तो इसको भी गाइस हमें जो इसको अटैच करना पड़ेगा। और जिसके आप देख सकते हो मैंने सारी सारी चीज़ें अभी लगा दी, जिसके आप देख सकते हो एस टी कॉइल ये वाला नीचे। उसके बाद ये रहा गया हमारा यहाँ पे पूरा एक्सीलेटर केबल है और ऊपर से जाकर मैंने इसी साइड पे यहाँ पे फिक्स कर दिया है। और यहाँ पे जो हमारा स्पार्क प्लग को मैंने चेक किया वो भी अच्छे से यहाँ पे काम कर रहा था और अच्छे से करंट आ रहा था। उसके बाद यहाँ पे जो स्पार्क प्लग की वायर है उसको भी यहाँ पे लगा दिया। हालांकि मेरे पास कैप नहीं है, वो मतलब थोड़ा बहुत यहाँ पे धोखादायक है, उसका जो है कैप मुझे यहाँ पे लगाना पड़ेगा, पर अभी के लिए वो सही है, मैं आगे चलकर उस पर कैप लगा दूंगा। उसके बाद देख सकते हो आप अच्छे से जो कंप्रेशन ले रहा है और उसके साथ यहाँ पे जो है हमारा एक्सीलेटर भी अभी इधर से रेडी है जिसके आप देख सकते हो।
और यहाँ पे एकदम ही सही है जो लुक अभी दे रहा है। तो अब अगले वाले वीडियो में जो हम इस वाला इंजन को यहाँ पे स्टार्ट करेंगे और स्टार्ट करके मैं आपको दिखाऊँ किस टाइप से वर्क करता है, क्या किस टाइप से इसकी फायरिंग होती है, किस टाइप से इसका साउंड वाउंड आता है। अभी देखा जाना तो इसके पास साइलेंसर नहीं है, मतलब इस इंजन के पास हमारा साइलेंसर नहीं है, तो इस वजह से इसका साउंड काफ़ी ज़्यादा होगा। अभी आने वाले वीडियो में आपको पता चलेगा। तो अब मिलेंगे सीधा उस वाले वीडियो में।